नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त मनी एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Mante Travel Guide पर। दोस्तों, आज मैं आपको अपनी इस वीडियो के माध्यम से राजस्थान के इकलौते और बहुत ही खूबसूरत Hill Station mount आबू की सैर कराऊंगा। तो चलिए चलते हैं। राजस्थान का नाम आते ही सबसे पहले आपके मन में क्या आता है? रेतीले रेगिस्तान और बहुत ही ज़्यादा गर्मी। हाँ दोस्तों, इसी रेतीले रेगिस्तान और गर्मी के बीच राजस्थान के सिरोही ज़िले में माउंट आबू एक ऐसी जगह है जो चारों तरफ से पहाड़ों से घिरी हुई है और यहाँ का मौसम बहुत ही ठंडा और सुहावना है। इसी ठंडे मौसम की वजह से माउंट आबू वैकेशन और वीकेंड्स पर घूमने के लिए राजस्थान के लोगों की पहली पसंद बना हुआ है। सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ जाने की। आप यहाँ पर अपनी गाड़ी या बस से जा सकते हैं। नेशनल हाईवे 14 इसके पास से गुजरता है। अगर आपको ट्रेन से जाना है तो आबू रोड रेलवे स्टेशन इसके सबसे नज़दीक है। यह महज 25 किलोमीटर की दूरी पर है। आपको यहाँ से भी आसानी से बस या टैक्सी माउंट आबू के लिए मिल जाएगी। अगर आपको फ़्लाइट से आना है तो उदयपुर का महाराणा प्रताप एयरपोर्ट इसके सबसे नज़दीक एयरपोर्ट है। यह यहाँ से 250 किलोमीटर की दूरी पर है। आपको वहाँ से भी आसानी से माउंट आबू के लिए टैक्सी मिल जाएगी। मेरे हिसाब से आपको यहाँ पहुँचने में कोई खासा परेशानी नहीं होगी। अब बात आती है यहाँ कब जाना चाहिए। दोस्तों, वैसे तो राजस्थान के दूसरे शहरों के कंपैरिजन में यहाँ का टेम्परेचर पूरा साल ही कम रहता है, लेकिन अगर बेस्ट टाइम की बात करें तो यहाँ जाने के लिए सितंबर से मार्च तक का सबसे बेस्ट टाइम है। आपको यहाँ पर रहने और खाने की भी कोई परेशानी नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही अच्छा राजस्थानी ट्रेडिशनल फूड मिलता है और आपको रहने के लिए यहाँ सस्ते और अच्छे दामों में होटल भी मिल जाते हैं। दोस्तों, बात करें यहाँ घूमने फिरने की तो यहाँ घूमने फिरने के लिए काफ़ी जगहें हैं। मैं माउंट आबू में घूमने के लिए पांच सबसे अच्छी जगह के बारे में बताऊंगा। नक्की झील। माउंट आबू के मध्य में स्थित यह झील यहाँ का पहला आकर्षण का केंद्र है। दोस्तों, इसे माउंट आबू का दिल भी कहते हैं। चारों तरफ फैली पहाड़ियाँ इसकी खूबसूरती को चार चांद लगा देती हैं। यहाँ आप नौका विहार भी कर सकते हैं और इसके चारों तरफ सैर करके भी आप इसकी खूबसूरती का आनंद उठा सकते हैं। इसके पास में ही एक बहुत ही फेमस रॉक है जिसे टोड रॉक के नाम से जाना जाता है। इसे टोड रॉक इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह मेंढक के आकार की चट्टान है। आप यहाँ पर भी कुछ समय व्यतीत कर सकते हैं। sunset point.
माउंट आबू का sunset point भी काफ़ी लोकप्रिय पर्यटन स्थल है। दोस्तों, यहाँ पर ऐसा नज़ारा देखने को मिलता है जो आप कभी नहीं भुला सकते। अरावली की पहाड़ियों के पीछे छिपते सूरज की नारंगी किरणों का दृश्य यहाँ के पर्यटकों को काफ़ी आकर्षित करता है। दोस्तों, आप भी यहाँ पर ज़रूर जाना, लेकिन आप यहाँ पर थोड़ा पहले जाना क्योंकि यहाँ पर काफ़ी भीड़ होती है। जल्दी जाएंगे तो आप अपने लिए एक उपयुक्त स्थान ढूंढ लेंगे जिससे आप यहाँ के नज़ारे का आनंद उठा सकते हैं। दिलवाड़ा के जैन मंदिर। अरावली पहाड़ियों के बीच बने ये मंदिर जैन धर्म के लोकप्रिय और प्रसिद्ध तीर्थ स्थल हैं। दोस्तों, ये मंदिर अपनी नक्काशी के लिए दुनिया भर में प्रसिद्ध हैं। आप अगर इनको बाहर से देखोगे तो आपको ये बहुत ही साधारण मंदिर लगेंगे, लेकिन जब आप इनके अंदर जाओगे तो इनकी छतों और दीवारों पर बनी डिज़ाइन देखकर आप मंत्रमुग्ध हो जाओगे। दोस्तों, माउंट आबू आने वाला हर पर्यटक इनको देखने ज़रूर जाता है। ये बहुत ही अच्छे और सुंदर मंदिर हैं। Wild life sanctuary. दोस्तों, यह माउंट आबू पर्वत श्रृंखला की सबसे पुरानी जगहों में से एक है। ये काफ़ी बड़ा जंगल है। आप यहाँ पर जंगल सफारी भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको चीते के साथ-साथ कई तरह के वन्य जीव देखने को मिलेंगे। यदि आप प्रकृति प्रेमी हैं तो यह आपके लिए सबसे उत्तम जगह है। गुरु शिखर। यह अरावली रेंज की सबसे ऊंची चोटी है और माउंट आबू से करीब 15 किलोमीटर दूर है। यह भी एक बेहद खूबसूरत पर्यटन स्थल है। दोस्तों, आप यहाँ पर ज़रूर जाना। यहाँ पर ऊपर चोटी में एक मंदिर है, वहाँ जाने के लिए आपको कुछ सीढ़ियाँ चढ़नी होती है। ऊपर चोटी से माउंट आबू शहर बहुत ही खूबसूरत दिखता है। दोस्तों, अक्टूबर नवंबर के महीने में यह चोटी बादलों से घिर जाती है। यह भी एक बेहद खूबसूरत जगह है, आपको यहाँ भी बड़ा मज़ा आएगा। तो दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और अपने दोस्तों के साथ हमारी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल Mante Travel Guide को ज़रूर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।